चाचा को देखते ही पेरों में गिरे चिराग पाशमार पथुपती पारस ने आगे बढ़ कर लगाया गले चाथ ये मोदी ने करा दिया सुला फिर से बनेगी लोजपा लोगसभा चुनाओ से पहले कोई दोस्त से दुस्मन बन रहा है तो कोई दुस्मन दोस्त बनते हुए दिखाई दे रहा है कल दिल्ली में कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला जो कल तक एक दूसरे को देखना भी पसंद नहीं करते थे वो गले मिलते नजर आए दरसल कल पीए मोदी ने एंडिये की बैठक बुराई थी दुस्मन बिहार से चिराग पाशमार और पसुपती प पाउजूद चिराग पाशमार ने चाचा को देखते ही आसिरवाद लेने के लिए पैरों में गिर गये वहीं पसुपती पारस ने आगे बढ़कर चिराग को गले लगा लिया इस तस्वीर के सामने आने के बाद ये चर्चा तेज हो गई है कि क्या चाचा भतीजा में अब सुलह हो गई है क्या पिये मोदी ने दोनों को अब साथ ला दिया है क्योंकि इस दोरान पिये मोदी भी वहां मौजूद थे क्या अब एक बार फिर से लोजपा बनने जा रही है क्या रालोजपा और लोजपा राम बिलास का विले हो जाएगा हाजिपूर से क्या पारस ही चुनाव लनेंगे इंडिये की बैठा के बाद जब चिराग पाशवान से मीडिया ने पूछा कि क्या चाचा आपके साथ आ रहे हैं तब चिराग पाशवान ने कहा कि मेरे परिवार में बड़े ही फैसला लेते आये हैं अब उनके उपर है कि वो क्या करेंगे साथ आएंगे या नहीं वहीं बड़ी सियासी चाचा इस बात की भी हो रही है कि रामविलास की लोजपा को जो टूट कर दो बटों में बट चुकी है अब फिर से एक हो जाएगी और बीजे भी भी यही चाहती है बीते दिनों ग्री राजमंत्री नित्यानंद राय ने पारस से मिल कर यह प्रस्ताव सामने रखा था कि अब दोनों गुट एक हो जाए जिस पर नाना करते अब पारस सुलह के मूड में आते दिख रहे हैं दरसल 2024 से पहले भाजपा की नजर सभी छोटी बड़ी पार्टियों को एक करने पर है एलजेपी के दोनों गुट एंडिये में सामील एक अहम दल है और फिलहाल चाचा भतीजे की लराई से जूज रहा है ऐसे में गड़बंदन से तगरी लराई लड़ने की बीजेपी की रन्नीती पर कहीं चाचा भतीजी की लराई गरहन न लगा दे इसे लेकर बीजेपी ग भाजपा किसी भी तरह इस पढ़ियास में है कि रामविलास पासवान के निधन के बाद चिराग और पारस के बीच हुए मनमुटाव को दूर कर दिया जाए चिराग ने चाचा पारस को ऐसे समय पैट चुए है जब दोनों नेता हाजिपूर सीट को लेकर ब्यानबाजी कर रहे हैं और चुनाव लड़ने के लिए अपने अपने दावा कर रहे हैं अंदर खाने की खवर है कि लोचपा के दोनों धरों को चिराग के नितृत में एक बार बीजेपी छे सीट देने का मन मुना चुकी है साथ ही चिराग को केंद में मंत्री पद भी दिया जाएगा लिए चिराग पाशवान की सभी डिमांड को पूरा करने की कोसस कर रही है चिराग के चाचा पारस के सुलह के अलावा कोई रास्ता फिलाल दिखाई नहीं दे रहा इसे में दो गूटों में बढ़ चुकी रामविलास पाशवान की लोचपा अब क्या फिर से एक हो हैं तो हमारे पीच को भी लाइक कर लें बहुत बहुत धन्यवाद